मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। आज हम बात करेंगे वास्तु, आपके घर की वास्तु। अगर आप चाहते हैं कि आपके घर में हमेशा सकारात्मक ऊर्जा बनी रहे, घर में हमेशा सफलता मिलती रहे, घर के लोगों के बीच आपसी तालमेल बनी रहे, तो निश्चित रूप से आपको अपने घर की जो वास्तु है उसका ध्यान रखना ज़रूरी है। यानी आपके घर में जो पूजा घर है, रसोई घर है, बाथरूम है, वो किस लोकेशन पर होनी चाहिए। इसके अलावा मैं आपको बता दूं, जो वास्तु का विज्ञान है वो दिशा की विज्ञान है। इसके पीछे का जो रहस्य है वो क्या है कि ये वास्तु क्या है कि दिशा पर निर्भर करती है। जो दिशा है, जो रंग है, जो तरंग है, इसी आधार पर हम ये समझ पाते हैं कि आपकी घर की वास्तु सही है या नहीं है। जैसे अगर हम बात करें आपके घर की बाथरूम की वास्तु क्या होनी चाहिए, या आप उसकी जो साफ़ सफाई है उसका ध्यान आप कैसे रखें, बाथरूम को यूज़ करते समय क्या करें, बाथरूम को यूज़ करने के बाद क्या करनी चाहिए। तो अगर इन चीज़ों की आप अगर ध्यान रखते हैं तो आपके ज़िंदगी में जो कठिनाई है, जो आर्थिक हानि होने की संभावना होती है, वो निश्चित रूप से कम हो जाएगी। दूसरी बात, बहुत सारे लोग जो हैं वो अपार्टमेंट में रहते हैं, फर्स्ट फ्लोर में, सेकंड फ्लोर में, थर्ड फ्लोर में। तो जो वास्तु की विज्ञान है, जो इसके पीछे का जो रहस्य है, उसके पीछे ये दिशा जो नॉर्थ है, ईस्ट है, वेस्ट है, साउथ है, नॉर्थ ईस्ट है, नॉर्थ वेस्ट वेस्ट है, साउथ ईस्ट, साउथ वेस्ट, ये जो आठ दिशाएं होती है, जो रंग है, जो तरंग है, इसी आधार पर वास्तु की जो विज्ञान काम करती है। तो अगर आपकी घर ग्राउंड फ्लोर पर नहीं है, आप किसी अपार्टमेंट में रहते हैं, तो उस स्थिति में आपको वास्तु का बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट नहीं होगा आपके घर में। क्योंकि क्या है कि जो वास्तु का विज्ञान है, क्योंकि वो डायरेक्शन का विज्ञान है, और जब आप हवा में होते हैं, जैसे अगर कोई प्लेन, कोई हवाई जहाज़ हवा में चल रही है, तो वहाँ हम डायरेक्शन की बात नहीं करते हैं, वहाँ हम लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड की बात करते हैं। तो वहाँ पर डायरेक्शन दिशा का कोई भी मतलब नहीं होता है। अगर आपको प्लेन या जहाज़, जो हवाई जहाज़ है, उसकी लोकेशन की पता करनी हो तो निश्चित रूप से आपको लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड की ही बात करनी पड़ेगी। तो वास्तु का विज्ञान क्या है कि वो लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड पर नहीं करती है। इसकी विज्ञान जो है, जो वास्तु विज्ञान है, वो डायरेक्शन पर काम करती है। तो अगर आपकी जो घर है वो अगर अपार्टमेंट में आप रहते हैं, फर्स्ट फ्लोर या सेकंड फ्लोर पर रहते हैं, तो बहुत ज़्यादा आपको वास्तु पर ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है।
अगर आप ग्राउंड फ्लोर पर रहते हैं तो निश्चित रूप से आपको वास्तु की ध्यान देने की ज़रूरत है। दूसरी बात क्या है कि अगर आपके ऊपर भगवान की कृपा हो और आपके ऊपर पितृ खुश हो तो बहुत ज़्यादा वास्तु की इम्पैक्ट आपके ज़िंदगी में नहीं पड़ेगी या आपको कठिनाई का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो ये आप ध्यान रखें कि आप पूजा पाठ करें और आपके जो पूर्वज हैं, जो पितृ हैं, उनको भी खुश करने की कोशिश करें। जो पितृदोष है उनकी भी जो समस्या है, अगर आपके ऊपर पितृदोष लगा हुआ है तो उन समस्याओं का आप समाधान समाधान कर लें तो आपके लिए बेहतर होगा। अब हम चलते हैं जो बाथरूम की वास्तु है क्या है, बाथरूम आपके घर में किस लोकेशन पे होनी चाहिए, अगर वो सही लोकेशन पर नहीं है तो आपके जीवन में क्या कठिनाई आ सकती है। बाथरूम की जो साफ़ सफाई है, अगर आप उनका ध्यान नहीं रखते हैं तो क्या कठिनाई आपके जीवन में आ सकती है, आर्थिक हानि हो सकती है। इसके अलावा अगर बाथरूम को आप यूज़ करते समय, प्रयोग करते समय अगर सही तरह से ध्यान नहीं देते हैं या यूज़ करने के बाद, प्रयोग करने के बाद आप बाथरूम को अगर बंद नहीं रखते हैं तो इसका भी आपके जीवन में निश्चित रूप से प्रभाव पड़ेगा। आपके जीवन में जो सफलता है वो कम हो जाएगी, आर्थिक परेशानी भी आपके जीवन में हो सकती है। तो हम सीधा चलते हैं बाथरूम की क्या वास्तु होनी चाहिए आपके घर में। देखिए बाथरूम क्या है कि it is a source of negative energy. तो बाथरूम को क्या माना जाता है कि ये निगेटिव एनर्जी का ही एक सोर्स है। तो क्या होता है कि अगर आपका बाथरूम आपके घर के नॉर्थ वेस्ट या वेस्ट डायरेक्शन में है तो ये बेहतर माना जाता है, क्योंकि ये डायरेक्शन जो नकारात्मक ऊर्जा है उसको बाहर निकालने में मददगार साबित होता है। इसके अलावा जो बाथरूम की दरवाज़ा है, ये दरवाज़ा भी आपको वुडन का होना चाहिए, यानी लकड़ी का होना चाहिए। देखिए अगर बाथरूम का दरवाज़ा मेटल का है तो ये क्या है कि जो बाथरूम के अंदर का जो नकारात्मक ऊर्जा है, जो निगेटिव एनर्जी है, ये आपके घर में फैलना शुरू हो जाएगा। क्योंकि जो मेटल डोर होता है ये ऊर्जा को ट्रांसमिट करता है और निगेटिव एनर्जी को भी ट्रांसमिट करके आपके घर में फैलाने में ये सहायक बन जाता है। तो ये ध्यान रखें कि आपके घर की जो दरवाज़ा है, जो बाथरूम की दरवाज़ा है, वो निश्चित रूप से लकड़ी की होनी चाहिए, ताकि वो जो बाथरूम की निगेटिव एनर्जी है उसको एब्जॉर्ब कर सके और आपके घर में फैलने से रोक सके। इसके साथ साथ आपको जो बाथरूम का डोर है उसको हमेशा बंद रखें।
अगर आप बाथरूम यूज़ कर रहे हैं तो उस समय भी आपको बंद करना है, बंद रखना है। और बाथरूम यूज़ करने के बाद भी निश्चित रूप से आप ध्यान रखें कि बाथरूम के दरवाज़ों को निश्चित रूप से हमेशा बंद रखना है, वरना नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में फैलेगा और घर में रहने वाले लोगों को जो कैरियर की समस्या है, आर्थिक समस्या और जो आपसी तालमेल की समस्या है वो उत्पन्न हो सकती है। इसके साथ साथ बाथरूम की दीवार पूजा घर से, रसोई घर से और शयन कक्ष से सटी नहीं होनी चाहिए, इसका आपको भी ध्यान रखना है। ये ध्यान रखें, जब भी आप घर की कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं तो निश्चित रूप से जो बाथरूम की दीवार है वो ना तो पूजा घर से सटी होनी चाहिए, ना रसोई घर से सटी होनी चाहिए और ना ही आपके बेडरूम से सटी होनी चाहिए। इसके साथ साथ जो बाथरूम के जो अंदर वॉशरूम, वॉशरूम के अंदर जो वॉश बेसिन है, जो शावर है, ये भी बाथरूम के अंदर ईस्ट, नॉर्थ या नॉर्थ वेस्ट में ही होनी चाहिए, ये इसको बेहतर माना जाता है। तो आप ध्यान रखें, जब भी आप वॉश बेसिन फिट करवाते हैं या आप शावर फिट करवाते हैं तो ये ईस्ट में हो या नॉर्थ में हो या नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में होनी चाहिए। इसके अलावा जो बाथरूम के अंदर जो पानी का निकास होता है, जो पानी का एग्जिट होता है, वो भी या तो ईस्ट में हो या नॉर्थ में हो, नहीं तो नॉर्थ वेस्ट में होना बेहतर माना जाता है। और आपको बाथरूम का स्लोप भी इस तरह से रखना है ताकि बाथरूम में पानी का जमाव नहीं हो सके। अगर देखिए, अगर आपकी बाथरूम हमेशा गीला रहता है तो ये भी बहुत बड़ा कारण है आपकी ज़िंदगी में सफलता को रोकने के लिए, आर्थिक परेशानी उत्पन्न कर सकती है। अगर वास्तु सही जगह पर है, आपकी बाथरूम सही जगह पर होने के बावजूद भी बाथरूम अगर हमेशा गीला बना रहता है तो ये भी आपके लिए बहुत ही नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में जो फैलने में मददगार साबित होता है। इसके अलावा बाथरूम के जो अंदर टॉयलेट है, जो टॉयलेट है उसको भी क्या है कि वेस्ट या नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में बनाना उत्तम माना जाता है। तो ये ध्यान रखें, जो आप टॉयलेट का जो पोजीशन है आपके बाथरूम के अंदर वो निश्चित रूप से वेस्ट या, या नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में होनी चाहिए। इसके अलावा जो आपकी बाथरूम की दरवाज़ा है, बहुत लोग दरवाजे की बात करते हैं, जो आपका दरवाज़ा है, डोर है, ये या तो ईस्ट में होनी चाहिए, नहीं तो नॉर्थ वेस्ट में होनी चाहिए। देखिए, अगर दरवाज़ा ईस्ट डायरेक्शन में है तो ये निश्चित रूप से बहुत ही उत्तम माना जाता है। ताकि क्या होता है कि अगर आपकी दरवाज़ा ईस्ट डायरेक्शन में है तो जो सनलाइट है वो आपके बाथरूम में प्रवेश करेगा और जो बैक्टीरिया है, जो नेगेटिव एनर्जी है, उसको फैलने से रोकने में मददगार साबित होता है।
इसके अलावा जब आप बाथरूम की कलर करवाते हैं तो बाथरूम के अंदर का जो कलर है वो ब्राउन, क्रीम, ये येलो शेड्स में होना चाहिए, ये ब्लैक या डार्क ब्लू नहीं होनी चाहिए। तो ये ध्यान रखिए, जब भी आप बाथरूम की कलर करवाते हैं तो जो ब्राउन शेड्स है या क्रीम शेड्स है या फिर येलो शेड्स है तो उसी कलर से बाथरूम का जो अंदर का कलर है उसी से करवाना चाहिए। बहुत ज़्यादा ब्लैक या डार्क ब्लू का यूज़ नहीं करना चाहिए। इसके अलावा बाथरूम मैंने आपको पहले भी बताया कि हमेशा क्लीन रखें तथा बाथरूम हमेशा गीला नहीं होनी चाहिए। बाथरूम में स्लोप, जो पानी का निकास है, स्लोप इस तरह से होनी चाहिए कि बाथरूम जल्दी से जल्दी सूख जाए, वो गीला हमेशा नहीं बना रहे। जैसे आप बाथरूम यूज़ करते हैं, यूज़ करने के बाद हमेशा गीला बना रहता है, तो ऐसा अगर होगा तो ये निश्चित रूप से जो आपकी जो आर्थिक समस्या है, जो सक्सेस है, इसमें ये एक परेशानी उत्पन्न कर सकता है। तो ये ध्यान रखिए जो बाथरूम है वो हमेशा गीला नहीं हो। इसके साथ साथ बाथरूम की जो सफाई है उसका भी ध्यान रखना आपको ज़रूरी है। और मैंने आपको पहले भी बताया कि यूज़ करने के समय और यूज़ करने के बाद बाथरूम को हमेशा निश्चित रूप से बंद रखें। अगर आप ये नहीं करते हैं तो ये बहुत ही परेशानी का कारण बन सकता है। तो बाथरूम यूज़ करते समय और यूज़ करने के बाद भी इसको बंद रखें। तो आज मैंने आपको बताया कि आपके घर में जो बाथरूम है उसका क्या लोकेशन होनी चाहिए, किस दिशा में बाथरूम होनी चाहिए, बाथरूम के लिए क्या खास आपको ध्यान रखना है, बाथरूम की साफ़ सफाई, बाथरूम को हमेशा बंद रखना, बाथरूम का गीला नहीं होना। तो अगर इन चीज़ों का आप अगर ध्यान रखते हैं तो आपके घर में या आपके ज़िंदगी में जो सफलता की जो संभावना है वो बढ़ जाएगी। आर्थिक परेशानी अगर है तो वो भी ख़त्म हो जाएगी। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आई तो कृपया इसे लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि अगर उनके घर में भी वास्तु की कोई समस्या है या बाथरूम सही लोकेशन पर नहीं है तो उनके लिए अगर आप ये वीडियो शेयर करेंगे तो इनको देख करके, इनको समझ करके वो भी इनका फ़ायदा उठा पाएंगे। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।